Hello students, welcome to my channel Dynamic Math. मैं आज आपको Class 10 का rs aggarwal से पॉलिनोमियल चैप्टर का exercise 2C का क्वेश्चन नंबर 9 बताने वाला हूँ। इसके पहले वाले वीडियोस में मैंने बहुत सारे क्वेश्चन मैंने बता दिया है और ख़ास करके 1 से लेकर के 8 तक का मैंने सॉल्यूशन आपको बता दिया है। आज मैं इस वीडियो में आपको क्वेश्चन नंबर 9 से आपको सॉल्यूशन बताऊँगा, तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 को देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 9 में है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर 9। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 9 में बोला गया है if minus two is a zero, minus two एक जीरोज़ है of the polynomial three x square plus four x plus two k, then find the value of k. आपको के का वैल्यू फाइंड करना है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। माइनस टू एक जीरो दे रखा है, तो सबसे पहले हम लोग गिवन टर्म्स को लिख लेते हैं जो गिवन टर्म्स दिया गया है। तो गिवन टर्म्स में दिया गया है minus two is a zeros, तो गिवन टर्म्स हम लोग यहाँ लिख लेते हैं minus two is a zeros. Minus two जो है एक जीरोज़ दिया हुआ है और एफ एक्स का वैल्यू गिवन है, एफ एक्स का वैल्यू गिवन है। तो एफ एक्स का वैल्यू है three x square plus four x और प्लस में टू के, प्लस में टू के। आपको के का वैल्यू फाइंड करना है, k is equal to what, k का वैल्यू आपको फाइंड करना है। तो देखिए minus two is a zeros, minus two जो है एक जीरोज़ है, तो यहाँ पर x के जगह में माइनस टू पुट कर लेंगे, x के जगह में माइनस टू, तो ये थ्री को एज इट इज़ रहने देते हैं, इंटू में x, x का वैल्यू माइनस टू पुट करते हैं, स्क्वायर लगा हुआ है, प्लस फोर इंटू में x, x का वैल्यू माइनस टू है यहाँ, minus two plus two k as it is रहेगा। तो ये थ्री हो गया इंटू माइनस टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, plus minus minus four two जा एट, प्लस में टू के, टू के, थ्री फोर जा ट्वेल्व, माइनस एट प्लस में टू के, ट्वेल्व में एट माइनस करेंगे तो फोर हो जाएगा, प्लस में टू के, ये टू के एज इट इज़ रहेगा, प्लस फोर इधर आया इक्वल टू के, तो माइनस फोर हो जाएगा। तो k is equal to minus four upon में ये टू आएगा, टू टू जा फोर कट जाएगा, तो k is equal to ये माइनस बच गया और ये टू बच गया, तो k का वैल्यू कितना आ गया माइनस टू। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 10 में है, देखिए क्वेश्चन नंबर 10 में बोला गया है write the zeros of the polynomial x square minus x minus six. ये भी सीबीएसई बोर्ड एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर क्या फाइंड करना है, राइट द जीरोज, आपको जीरोज फाइंड करना है। तो जीरोज कितने होते हैं, दो होते हैं, एक अल्फा, एक अल्फा होता है और एक बीटा होता है। और इसको हमको मिड टर्म स्प्लिट करके यानी फैक्टराइज करके इसमें हम लोग अल्फा और बीटा फाइंड करेंगे। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चंस में ऐसा बताया हुआ है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सबसे पहले हम लोग गिवन टर्म्स को लिख लेते हैं जो दिया गया है। तो गिवन टर्म्स में क्या दिया गया है, गिवन टर्म्स में दिया गया है आपका x square minus x minus six, आपको जीरोज़ फाइंड करना है। तो जीरोज़ एक अल्फ़ा होता है, ये फाइंड करना है, और एक बीटा होता है, ये आपको फाइंड करना है। तो अल्फ़ा और बीटा आपको फाइंड करना है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन है और ये कांस्टेंट टर्म सिक्स है, तो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट और ये कांस्टेंट को मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन है, तो वन को हम लोग सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स होगा, टू थ्री जा सिक्स, दो टर्म्स आ गया। मैंने पिछला वीडियो में अच्छे से समझाया हुआ है कि मिड टर्म को स्प्लिट कैसे करते हैं, क्वेश्चन को फैक्टराइज। तो देखिए सबसे पहले हम लोग फर्स्ट टर्म को एज इट इज़ ही रहने देते हैं, इसमें कोई चेंजेस नहीं करते हैं, तो ये एज इट इज़ रहेगा एक्स स्क्वायर। जो साइन होता है वो चेंज नहीं होता है, वैसा ही रहेगा। इन दोनों में बड़ा कौन है, थ्री, हम लोग यहाँ थ्री एक्स लिख लेते हैं, छोटा है आपका टू, यहाँ टू एक्स लिख लेते हैं, यहाँ प्लस का साइन होगा, minus plus minus, three x में टू एक्स को माइनस करेंगे तो वन एक्स आएगा। और लास्ट वाले टर्म को हम लोग सेम रहने देते हैं, यहाँ का साइन भी चेंज नहीं करते हैं और डिजिट को भी, कांस्टेंट टर्म्स को भी चेंज नहीं करते। फर्स्ट और लास्ट को कुछ भी चेंज नहीं करते हैं और फर्स्ट और लास्ट का साइन को भी चेंज नहीं किया जाता है, केवल यहाँ के साइन को हमको चेंज करना है। तो देखिए अब हम इस टर्म्स को ब्रैकेट में रखेंगे, इस टर्म्स को ब्रैकेट में रखेंगे, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स प्लस, इसको भी ब्रैकेट में क्लोज करेंगे, टू एक्स माइनस में सिक्स। अब यहाँ पर हम लोग कॉमन ले लेते हैं एक्स को, तो अंदर में बच जाएगा एक्स माइनस में थ्री। कॉमन का मतलब ब्रैकेट के बाहर वाले को ब्रैकेट के अंदर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर का टर्म्स आना चाहिए। एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर, एक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स प्लस टू को यहाँ कॉमन ले लेते हैं, अंदर में एक्स बचेगा, माइनस यहाँ थ्री हो जाएगा। टू को एक्स से इंटू करेंगे टू एक्स, टू को थ्री से इंटू करेंगे सिक्स आएगा। ये दोनों ब्रैकेट वाला अगर सेम आ गया तो सही बनाए हैं, और दोनों ब्रैकेट वाला अगर सेम नहीं आया तो समझिए आपका कैलकुलेशन गलत है। तो दोनों ब्रैकेट वाला सेम है मीन्स सही है। दोनों में से किसी एक को उतार लेते हैं हम लोग, एक्स माइनस थ्री, उसके बाद ब्रैकेट के बाहर वाले को उतारते हैं एक्स प्लस में टू, एक्स प्लस में टू। उसके बाद हम लोग इन दोनों को जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, एक्स माइनस में थ्री is equal to zero, तो x is equal to minus three इधर आया तो प्लस थ्री हो जाएगा, और फिर इसको जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, x plus two is equal to zero, तो x is equal to plus two है, इक्वल टू इधर आया तो माइनस टू हो गया। तो आपका अल्फ़ा और बीटा निकल आया। तो अल्फ़ा आपका कितना आया, अल्फ़ा आ गया थ्री, एक आंसर ये हो गया, और एक बीटा आ गया आपका माइनस टू, एक आंसर आपका ये हो गया। तो दो जीरोज़ हमको फाइंड करना था, तो दो जीरोज़ आपका निकल गया। तो I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, और बाकी वीडियोज़ भी आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ जा कर के आप इस एक्सरसाइज का बाकी क्वेश्चन को आप वॉच कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.